दोस्तों ये वीडियो कंप्लीट किस पे होने वाली है? pvc पैनल्स पे। यो हम वॉल के लिए भी यूज़ करते हैं, हमारी फॉल सीलिंग के लिए भी यूज़ करते हैं। तो आज इस वीडियो में आप सीखोगे कि pvc पैनल कौन सी कंपनी अच्छी है, टोटल एक रूम को pvc पैनल करवाना है आपको, पैनलिंग करवानी है, टोटल खर्चा कितना आएगा, उसका रेट एनालिसिस कैसे करते हैं, क्वांटिटी कैसे निकालते हैं, रेट क्या चल रहा है, लेबर रेट क्या चल रहा है। तो कंप्लीट इस वीडियो में आप pvc पैनल के बारे में सीखने वाले हो। थोड़े बहुत डिज़ाइन भी देखोगे और इस पे पहले वीडियो आई चुकी है हमारी, जिस पे हमने बात की थी कि जिसके घर में डैम्पनेस रहती है, सीलन रहती है, मॉइस्चर रहता है, तो उसके लिए बेस्ट ऑप्शन है। वो वीडियो मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। और उसके जो हमने डिसएडवांटेजेस, बुरा क्या है और अच्छा क्या है, वो सब चीज़ें उस वीडियो में हम बात कर चुके हैं। इसमें टोटल हम बात करने वाले हैं रेट एनालिसिस के बारे में। और अगर आप किसी ठेकेदार को देते हो, कॉन्ट्रैक्टर को देते हो इसका ठेका, तो उसमें इंक्लूड क्या होता है और क्या चीज़ वो प्रोवाइड नहीं करता है और कहाँ से पैनल लें, सब चीज़ें आज वीडियो में बात करेंगे। तो कंप्लीट वीडियो देखनी है, उससे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है, बेल आइकन दबा लेना है। आपको कोई टाइम वेस्ट नहीं करूँगा, छोटी सी वीडियो आपके लिए बनाऊंगा जिसमें कंप्लीट नॉलेज आपको मैं दे के जाऊँगा। तो जो रेट एनालिसिस रहेगा, जहाँ एक रूम का खर्चा कैसे निकालते हैं या पूरे घर में कितना पैनल लेंगे, वो हम थियोटिकल करेंगे। लेकिन सबसे पहले मैं आपको रेट बता दूं। जो pvc पैनल आते हैं, हम थ्री डी की बात नहीं कर रहे। देखो pvc पैनल आते किसमें, थ्री डी वर्जन में भी आते हैं और नॉर्मल PVC sheets भी आती हैं। और जो pvc अच्छी शीट रहेगी पाँच एम एम से आठ एम एम के बीच में वो अच्छी रहती है। और उसका जो अगर हम एक पर स्क्वायर फीट के हिसाब से बात करें, जो मार्केट प्राइस चल रहा है इस समय, वो चल रहा है पंद्रह रुपये से साठ रुपये के बीच। मतलब एक शीट जो पंद्रह रुपये से स्टार्ट हो जाएगी। अगर आप होलसेल में मंगवाओगे, लुधियाना वगैरह में इनकी काफ़ी ज़्यादा कंपनीज हैं, तो लुधियाना में आपको ये पंद्रह रुपये से स्टार्ट हो जाएगा पर स्क्वायर फीट के हिसाब से। तो और, और साठ रुपये तक जो जाता है। फिर जो थ्री डी शीट्स आती हैं, थ्री डी शीट्स अगर आपको लेनी है, वो आपको पड़ेंगी साठ रुपये के ऊपर भी स्टार्ट हो जाती हैं और डेढ़ सौ तक वो जाती हैं। अगर हम लेबर लेबर रेट की बात करें कि जो लेबर रेट इस समय चल रहा है नॉर्थ में, क्योंकि हर जगह अलग अलग है। दिल्ली में ये चल रहा है, लेबर रेट चल रहा है बीस से चालीस रुपये तक भी चल रहा है और चालीस से अस्सी भी चल रहा है। वो डिपेंड करता है किस हिसाब से लोकेशन में लगने वाली है। तो जो इधर नॉर्थ में चल रहा है वो चल रहा है आपका पंद्रह से बीस रुपया पर स्क्वायर फीट के हिसाब से लेबर लेते हैं। काफ़ी कॉस्टली हो गई है लेबर, पहले ये सस्ता था, तेरह से चौदह रुपया रेट चल रहा था। तो ये हो गया। अगर आप खुद काम करवाते हो, मतलब खुद pvc पैनल बाय करवाते हो, आपको पंद्रह से बीस रुपये में वो मिल जाएगा, मतलब बीस रुपये में आपको वो मिल गया। और अगर आप फिर लेबर खुद प्रोवाइड करते हो, बीस और पैंतीस रुपये में आपका कंप्लीट काम हो जाता है, मटेरियल ले लिया और लगवा भी दिया। लेकिन आप फुल मटेरियल के साथ कॉन्ट्रैक्टर को देते हो तो जो मार्केट में नॉर्थ ईस्ट में रेट चल रहा है वो चल रहा है पचास से पचहत्तर रुपया। अगर हम बात करें वॉल की पैनलिंग आपको करवानी है तो आपको पचास से पैंसठ रुपये के रेट आएगा। और अगर आपको फॉल सीलिंग करवानी है pvc की, वो रेट चल रहा है पैंसठ से पचहत्तर रुपये।
क्लियर, रेट का क्लियर हो गया आपको कि रेट क्या क्या चल रहे हैं। अभी हम इसके थ्योरेटिकल पार्ट पे चलते हैं, उसके बाद मैं आपको लास्ट में बताऊंगा कौन सी कंपनी अच्छी है और फुल कॉन्ट्रैक्टर को अगर आप देते हो काम तो उसमें इंक्लूड क्या क्या होता है। तो ठीक है, इसको समझते हैं। जो हमारा pvc पैनल मोस्टली जो आता है वो 10 इंच बाय 10 फुट का हमारा रहता है, ठीक है। तो उसकी जो थिकनेस आपको मिलेगी मार्केट में वो 5 एम एम देख लेना, चेकिंग कर लेना, क्योंकि होता क्या है जो एक पतली pvc वॉल्स के मतलब शीट्स भी आती हैं, तो गलती से मतलब स्टार्ट क्या करते हैं कॉन्ट्रैक्टर का, किसी कॉन्ट्रैक्टर को दोगे स्टार्ट वो 5 एम एम से करेंगे, बीच में वो 5 एम एम और उससे पतली भी डाल सकते हैं, तो वो चीज ध्यान देनी है। जैसे मैंने बताया आपको जो शीट मंगवाओगे आप वो 15 से 60 रुपए पर स्क्वायर फीट के हिसाब से चलती है, रेट चल रहा है उसका लुधियाना में। लुधियाना से मंगवाओ, वहां से सस्ती पड़ेगी आपको, ठीक है, क्लियर। और जो लेबर रेट चल रहा है वो चल रहा है हमारा 15 से 18 रुपए, ये आपके स्टेट में अलग हो सकता है, लेबर रेट ये रहा। फिर अगर फुल कॉन्ट्रैक्टर दोगे, मतलब मटेरियल भी उसका, लेबर भी उसकी, फुल कॉन्ट्रैक्टर, इसमें इंक्लूड क्या होता है वो मैं बताऊंगा, और पूरे कमरे में कितना खर्चा आएगा वो हम बात करेंगे। फुल कॉन्ट्रैक्टर दोगे आप तो आपका रेट चल रहा है 50 से 75 रुपया, ठीक है। अगर वॉल में करवाते हो सिर्फ, तो वॉल का रेट है 50 से 65 रुपए। और सीलिंग करवाते हो, सीलिंग का पर स्क्वायर फीट का रेट बोल रहा हूं मैं, फुल फुल मटेरियल वाला ये बात चल रही है हमारी। तो सीलिंग करवाते हो अगर आप, तो सीलिंग का जो रेट चल रहा है वो चल रहा है हमारा 65 से 75 रुपए। क्लियर क्लियर इतना क्लियर हो गया। और इसमें इंक्लूड क्या होता है, अगर पहले वही बात कर लेते हैं फिर पूरे कमरे की हम रेट एनालिसिस करते हैं। तो इसमें इंक्लूड चल रहे हैं हमारा जो भी ट्रांसपोर्टेशन का खर्चा होगा वो ये इंक्लूड नहीं करते हैं। ये बहुत बड़ी चीज होती है, ये आपको पहले ही क्लियर करना पड़ेगा उसके साथ। ट्रांसपोर्टेशन का खर्चा आपका रहेगा या हमारा, फिर वो बात हो गई। दूसरी जो लैडर होती है उसका खर्चा भी ये इसमें इंक्लूड नहीं करते। तो ये दो चीजें कभी भी आप pvc panelling करवाने जा रहे हो फुल कॉन्ट्रैक्टर के साथ, ये दो चीजें बात कर लेना। फिर दिक्कत आती है स्विच बोर्ड की। जो स्विच बोर्ड होते हैं, अगर नया Construction है तो स्विच बोर्ड तो बाद में लगेंगे, लेकिन जो पुरानी Construction आप दोबारा मतलब pvc बाद में करवाने जा रहे हो तो स्विच बोर्ड का इशू रहता है। साथ में जो कर्टन वगैरह पहले पहले लगे होती है उनकी जो पाइप होती है तो उसका फिक्सिंग भी। तो ये दो चीजें जरूर पहले ही मेंशन कर लेना जब भी आप फुल कॉन्ट्रैक्टर के साथ करवाओगे। अभी हम बात करते हैं इसका रेट एनालिसिस किस बेसिस पे कैसे किया जाता है, हम एक एग्जांपल लेते हैं, ठीक है। हमारी शीट आ रही है जो 10 इंच बाय 10 फुट की, क्लियर। ये हम शीट बना लेते हैं पहले एक, ये शीट है हमारी, ऐसे वो है 10 इंच और ऐसे वो है आठ फुट, दस फुट, आठ फुट की भी आती है, दस फुट, ठीक है, सॉरी दस फुट। तो अभी हम इसका पहले हमें निकालना पड़ेगा इसका स्क्वायर फीट कितना होता है। तो उसको निकालने के लिए आपको क्या करना है, टेन दो दस इंच है, इसको ये इंच में इसको फीट में कन्वर्ट करना है। उसको करने के लिए बारह से डिवाइड करना पड़ेगा, क्योंकि एक फीट में हमारा कितने बारह इंच होते हैं। तो ये हो गया हमारा जीरो पॉइंट एट थ्री कुछ ऐसा आएगा, ठीक है। और ये दस फुट है, ये फीट में कन्वर्ट हो गया, दोनों को मल्टीप्लाई कर देंगे तो दस फुट, ये हमारा हो गया point eight point three square feet हमारा एक शीट की होती है। तो इधर क्लियर हो गया, एक शीट इतने की हुई। मतलब अगर हम पचुंजर पे रेट पकड़ते हैं इसका, एक शीट हमें कितने की पड़ती है? अगर जो फुल जो बात कर रहे थे हम फुल कॉन्ट्रैक्टर का रेट वॉल के लिए पचुंजर पे पचास से पचहत्तर से हम पचुंजा पकड़ लेते हैं, तो 55 मल्टीप्लाई करेंगे तो हमें आगे कुछ चार सौ छप्पन रुपया एक शीट हमें पड़ती है पूरी। क्लियर, यहां तक क्लियर हो गया। अभी हमें एक रूम निकालना है, कोई अब आपको दीवार है आपकी कोई दस फुट वो लंबी है और बारह फुट उसकी हाइट है, दस बाई बारह की है, एक सौ बीस हो गया, क्लियर, एक सौ बीस। फिर जो उसका हमारा कितना पचपन रुपये रेट चल रहा है तो इंटू फिफ्टी फाइव कर देंगे, तो हमारा हो गया अप्रॉक्स एक दीवार को करने में छह हजार छह सौ रुपया हमारा लगेगा एक एक दीवार को करने में। और हमने ये निकाला भी हुआ है जो अब का, काफी वर्क चल रहा है अभी। तो अप्रॉक्स एक एक रूम को pvc panelling करवाने में आपका जो खर्चा जाता है वो जाता है पच्चीस से तीस हजार। उसमें फॉल सीलिंग भी आ गई, वॉल आ गई, फॉल सीलिंग आ गई, तीस हजार जाता है। अगर भाई कोई अप्रॉक्स दस बाय दस का रूम है आपका, कितना पच्चीस से तीस हजार रुपया एक रूम में जा रहा है आपका, कितना फॉल सीलिंग भी और वॉल का। अगर सिर्फ आप वॉल करवाते हो वो आपका खर्चा पड़ जाएगा कुछ उन्नीस हजार से लेके पच्चीस हजार रुपए तक एक खर्चा रहता है। डिपेंड करता है आप कौन सी pvc वॉल यूज कर रहे हो, आपको कैसा कॉन्ट्रैक्टर मिल रहा है। लेकिन आपको पकड़ने पकड़ के चलना है पच्चीस से तीस हजार रुपया एक रूम का, सीलिंग और वॉल कहीं नहीं जा रही है। और ये मैं कहूंगा ये जरूर करवाना चाहिए जिनके घर में डैम्पनेस है। और अगर हम पेंट की तुलना करें इससे तो पेंट इसमें पेंट से अच्छा मैं इसको इसको ही बोलूंगा, क्योंकि उसमें काफी ज्यादा गंद भी पड़ता है, थोड़ा कॉस्टली पड़ता है अगर थोड़ा अच्छा पेंट लगाने गए, और उसमें लेबर रेट काफी ज्यादा पड़ जाता है। तो मेरे ख्याल में pvc पैनल इस समय बेस्ट बेस्ट चीज है, आपको जरूर करना चाहिए सबको जो सोच रहे हैं अपने घर में करने में। इसमें आपको रेट एनालिसिस भी पता चल गया। अगर हम पकड़ के चले अप्रोक्स जो आपका हजार स्क्वायर फीट का घर है तो उसमें अप्रोक्स आपका खर्चा कुछ लगने वाला है एक लाख सवा लाख रुपया आपका pvc panelling में लग जाएगा इंटीरियर में, अंदर में। और वैसे अगर हम उसमें चले जाएंगे पेंटिंग में तो इतना ही अप्रोक्स दोनों का सेम खर्चा ही पड़ता है। तो ये पकड़ के चलो, आई होप आपको समझ आया होगा क्या रेट है क्या नहीं। तो ऐसी वीडियोस आपको मिलती रहेंगी हमारे चैनल पे, बस चैनल को सब्सक्राइब करके रखो और बेल आइकन दबा के रखो। Thank you.